Hello guys, welcome back to the Guidely. तो आज जैसा कि मैंने आपको बताया था कि होली स्पेशल में हम लोग ने क्लासेस इधर पे स्टार्ट किया जो कि शॉर्ट क्लासेस होंगी। और यहाँ पे मैंने एक थोड़ा सा इधर पे एक ट्विस्ट किया है क्या कि फर्स्ट वाले सेशन में मैंने आपको एक डीआई कराई थी, अब मैं आपको इधर पे पूरे एक टॉपिक के वर्ड प्रॉब्लम कराऊंगा। आज मेरे probability की है, कल हो सकता है कुछ और चैप्टर पे आ जाए, फिर उसके बाद कोई और चैप्टर, फिर उसके बाद कोई और चैप्टर। ओके, सो यहाँ पे वर्ड प्रॉब्लम के हम लोग सेशन देखेंगे और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है सारे प्रीलिम्स के लिए, बट हम लोग टारगेट कर रहे हैं एसबीआई पीओ के लिए। ओके, सो स्पेशल धमाका है, हालांकि होली है लेकिन रंग बिरंगा धमाका हम लोग ने दिया है इधर पे, तो उसको एंजॉय कीजिए। और जो भी न्यू स्टूडेंट्स हैं इधर पे, मैं उनसे सबसे अपील करूंगा, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि लाइक ibpsguide को और जो कि Guidely में फॉर्म हो चुकी है उसको सब्सक्राइब जरूर करें। ओके गाइस, तो जल्दी से इसको सेशन को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इधर पे किस किस टाइप के क्वेश्चन है। ओके, साथ में आप लोग भी ट्राई करना, मैं इधर पे डायरेक्टली आपको समझाने की कोशिश करूंगा। Okay, so this is question number first. यहाँ पे देखिए क्या दिया है, two friends Harish and Kalyan appeared for an exam, let A be the event that Harish is selected and B is the event that Kalyan is selected. तो ए होगा इवेंट किसका कि आपका हरी सिलेक्टेड हो जाएगा और बी इवेंट है कि आपका कल्याण सिलेक्ट हो जाएगा। ओके, आगे देखते हैं, the probability of A is two by five, तो ए की probability क्या है two by five and the probability of B is three by seven, B की probability क्या है three by seven. Find the probability that both of them are selected. तो both of them are selected, easy question. पहली probability क्या है टू बाई फाइव एंड दूसरी probability थ्री बाई सेवन, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा six by thirty five. I think आपको समझ में आ गया होगा गाइस। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, Preeti was born between August 26 and 30, यानी 26 और 30 के बीच में होना है, ठीक है। 26 एंड 30 एक्सक्लूडिंग, इनको नहीं लेना है, तो कौन कौन सी डेट बचेंगी आपके पास 27, 28 एंड 29। इन्हीं तीनों डेज में प्रीति कहीं पे बॉर्न कर रही है, यानी कि उसका बर्थ हो रहा है। Okay, her year of birth is also unknown, उसका ईयर जो है ना वो भी हमको नहीं पता है। Okay, what is the probability that of Preeti being born on a Monday. अब मंडे कितने बार पड़ेगा इन तीनों डेज में, अगर मैं मंडे की बात करूं तो कितनी बार पड़ेगा, वो तीन बार पड़ेगा। और मंडे के टोटल वे कितने होते हैं एक वीक में, सेवन, तो फेवरेबल वे थ्री और टोटल वे सेवन, तो this is your answer three by seven. अगर इसको थोड़ा सा आपको देखना है तो देखो कैसे, अगर मैं मंडे से चालू करूं, Monday Tuesday and Wednesday, clear हो गया। अब यहां पे मैंने मंडे से चालू किया था ट्यूसडे, ट्यूसडे वेनसडे थर्सडे, फिर यहाँ पे कितना आ जाएगा वेंसडे, फिर यहाँ पे थर्सडे फ्राइडे, फिर यहाँ पे कितना आ जाएगा वेंसडे के बाद Thursday Friday and Saturday, and then इधर पे क्या आ जाएगा थर्सडे के बाद फ्राइडे सैटरडे एंड संडे, यहाँ पे आ जाएगा Saturday Sunday and Monday. Okay, यहाँ पे कितना आ जाएगा संडे मंडे एंड ट्यूसडे। तो मंडे देखो कितनी बार आ रहा है, एक बार इधर आ रहा है, एक बार इधर और एक बार इधर, और टोटल कितने वीक हो गए, सेवन डेज होते हैं वन वीक में। ओके, तो ये आपका डिटेल में और ये आपका शॉर्ट में। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चल लेके चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखो, a number is selected at random from First forty natural numbers, what is the chance, chance मतलब probability होता है, what is the chance that is a multiple of either four और फोर्टीन। तो फोर और फोर्टीन के मल्टीपल होना चाहिए और फोर्टी तक लेना है। सो दिस इज फोर हो जाएगा, एट हो जाएगा, फोर का मल्टीपल लेना है ना, फोर्टीन को भी हम लोग इधर पे इंक्लूड करेंगे। ओके, देन आपका ट्वेल्व हो गया, फोर का मल्टीप्लाई कर दो, फोर का टेबल लिख दो पूरा, फोर का टेबल पूरा कितना होता है, फोर टू जा थर्टीन, फोर्टीन, ट्वेल्व हो गया, then sixteen, then twenty, then twenty four, then twenty eight, then thirty two, then thirty six. Okay, तो कितने हो गए, one two three four five six seven eight nine. लेकिन मुझे क्या लेना था, मुझे फोर्टीन भी लेना था। अब देखो कितने हो गए, one two three four five six seven eight nine, और यहाँ पे फोर्टी भी लेंगे बिकॉज फोर्टी नेचुरल है। तो कितने हो गए, टेन, और मुझे फोर्टीन भी लेना है तो फोर्टीन इधर पे आ जाएगा, तो इलेवन हो गए। कितने टोटल वे हो गए, इलेवन वे हो गए टोटल, और टो-, ये हो गए फेवरेबल, और टोटल कितने हैं, forty. So this is your answer. Clear है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Srinaya forget the last digit of eleven landline number, eleven digit landline number था, उसकी लास्ट टू डिजिट भूल गई, वो लास्ट डिजिट भूल गई, सॉरी लास्ट डिजिट भूल गई। If she randomly dials the final two digit after correctly dialing the first nine, यानी नाइन तक तो उसने नाइन डिजिट्स जो थी उसने वो सही लिख दी, लेकिन लास्ट की जो दो बची है ना, फाइनल जो दो बची है, उसने उसको रैंडमली लिखा है। अब रैंडमली जो डिजिट्स होती हैं वो कहाँ से स्टार्ट होती हैं, डिजिट्स कोई भी नंबर होगा वो जीरो से स्टार्ट होता है और कहाँ तक चलता है, वन तक, यानी कि zero one two three four five six seven eight nine, ये सारे नंबर्स हो सकते हैं। यानी टोटल कितने होते हैं, ये टेन होते हैं। तो देखो यहाँ पे वो अगर probability देखे तो देखेगी तो कोई एक ही नंबर पिक करेगी, कितने में से, दस में से, तो वन बाई टेन, एंड यहाँ भी वन बाई टेन। ओके, सो ये कितना हो जाएगा आपका one by ten into one by ten, one by hundred. So this is your answer. Then what is the chance of dialling the correct number, तो this is your answer. Okay, question number five पे आ जाते हैं गाइस। तो this is question number five. A military man can strike the target once in three bullets, तो यानी कि once in three bullet at least वाली कहानी आ गई कि वंस इन थ्री बुलेट्स उसको मानना है, यानी कम से कम एक बार उसको मानना है। Okay, if he fires three bullets in succession, यानी कि हर सक्सेशन uh, में वो क्या करता है, थ्री बुलेट्स उधर पे फायर करता है। What is the probability that he will strike his target, अगर वो टारगेट को स्ट्राइक कर लेगा तो उसकी probability क्या बनेगी। तो सबसे पहले हम देखेंगे उसकी स्ट्राइक नहीं करेगी, तो यहां पे हम देखेंगे नन स्ट्राइक के कोई भी स्ट्राइक ना ना करे, तो कोई भी स्ट्राइक उसकी नहीं करेगी तो उसकी probability क्या होगी, उसकी probability होगी one by three. One by three उसकी क्या होगी probability, कोई भी अगर वो स्ट्राइक नहीं करेगी। और अगर मैं यहां पे निकालूं कि सॉरी नहीं, ये स्ट्राइक करने की probability हो जाएगी उसकी वन बाई थ्री, लेकिन ना करने की स्ट्राइक कितनी हो जाएगी, one by one minus one by three, यानी कि टू बाई थ्री। अब वो क्या बोलता है, अब वो ये बोलता है कि उसकी तीन बुलेट्स उसने फायर करी है, कितनी, तीन बुलेट्स, यानी पहली बुलेट भी स्ट्राइक नहीं करी, दूसरी बुलेट भी स्ट्राइक नहीं करी एंड तीसरी बुलेट भी स्ट्राइक नहीं करी, यानी कि एट बाई ट्वेंटी सेवन उसकी स्ट्राइक ना करने की probability है। तो यहाँ पे मुझे निकालना है एटलीस्ट। तो एटलीस्ट कैसे निकलता है? At least one, one minus none. तो वन माइनस नन कितना है? दिस वैल्यू, यानी one minus eight by twenty seven. तो ट्वेंटी सेवन इधर पे आ जाएगा, तो twenty seven minus eight by twenty seven यानी कि ये कितना हो जाएगा आपका नाइनटीन बाई ट्वेंटी सेवन। तो यहाँ पे जो उसकी स्ट्राइक करने की, वन बुलेट स्ट्राइक करने की probability होगी वो क्या हो जाएगी उसकी नाइनटीन बाई ट्वेंटी सेवन। ओके चलो, Daniel speak truth in two five, two by five cases and Sherin lies in three by seven cases. तो देखो अगर मैं बात करूं डैनियल की और अगर मैं बात करूं, uh, शेरिन की, तो यहाँ पे क्या निकल के आएगा, एक तो ट्रुथ आएगा और एक इनका लाई आएगा। Okay, so truth and lie के दो स्टेटमेंट बनेंगे। ट्रुथ की जो probability है डैनियल की this is two by five है, तो इसकी लाई की कितनी हो जाएगी one minus two by five यानी थ्री बाई फाइव। अच्छा, इसकी जो लाइस की probability है this is three by seven है, तो इसकी ट्रुथ की कितनी आ जाएगी फोर बाई सेवन हो जाएगी, one minus three by seven कर देंगे फोर बाई सेवन हो जाएगी। ओके, तो what is the percentage of case, uh, cases in which both Daniel and Sherin contradict each other? Contradict each other, एक सच बोलेगा दूसरा झूठ, एक झूठ बोलेगा दूसरा सच। तो एक सच अगर बोलेगा, ये सच बोलेगा तो इसे झूठ बोलना पड़ेगा, यानी two by five into three by seven. ये तो सच बोल दिया डैनियल ने। अब क्या कर रहा है, या तो ये केस बनेगा या दूसरा, या में प्लस हो जाता है। दूसरा केस क्या बनेगा कि डैनियल इस, इस बार कौन बोल दे, डैनियल सच झूठ बोल दे, तो डैनियल झूठ बोलेगा तो दिस, एंड यहाँ पे ऐसे सच बोलना पड़ेगा यानी four by seven. So this is आपका कितना हो गया six by thirty five and this is आपका ट्वेल्व बाई थर्टी फाइव। तो टोटल कितना हो रहा है, this is eighteen by thirty five. तो इसी का तो परसेंटेज बताना है हमको कि इसका परसेंटेज कितना आएगा। ओके, परसेंटेज में वैल्यू बताना है, तो परसेंटेज यानी एटीन बाई थर्टी फाइव अगर मैं देखूं तो इसको टू टाइम में लगभग कट कर सकता हूँ, अप्रॉक्सीमेटली कट कर सकते हैं ना। सो वन बाई टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी फिफ्टी परसेंट, और फिफ्टी परसेंट से थोड़ा ज्यादा होगा बिकॉज डिनोमिनेटर को मैंने ज्यादा से कम कर दिया। ओके, सो यहाँ पे ये आपका फिफ्टी से थोड़ा सा ऊपर आएगा, हल्का सा फिफ्टी वन पॉइंट समथिंग या फिफ्टी कुछ हो सकता है, फिफ्टी पॉइंट समथिंग। ओके, सो ये आपका फिफ्टी परसेंट अप्रॉक्सीमेटली मैंने यहाँ निकाल दिया, ऑप्शन की हेल्प से आप उसे सही कर सकते हो। ओके, सो क्वेश्चन नंबर सेवन पे देखते हैं। देखो the probability that bullet fired from a point will strike the target is three by four. अब देखो स्ट्राइक जो टारगेट को कर रही है उसकी probability क्या है, थ्री बाई फोर है। पिछला क्वेश्चन अगर मैं देखूंगा बुलेट वाला, सेम उसी तरह का ये क्वेश्चन है। तो नॉट स्ट्राइक की क्या बनेगी probability, नॉट स्ट्राइक अगर वो स्ट्राइक ना करे तो नॉट स्ट्राइक की probability बन जाएगी one minus three by four यानी कि वन बाई फोर। ओके, चलो आगे देखते हैं। Five such bullet are fired simultaneously toward the target from the very point, उसी पॉइंट से, ठीक है। What is the probability that the target will be strike, यानी कि टारगेट स्ट्राइक हो जाए, ये आपको probability निकालना है उधर पे। सो देखो फाइव टाइम्स है ना, तो यानी वन बाई फोर, यानी one by four into one by four into one by four. So ये कितना हो जाएगा, this is two sixty four, two sixty four four कितना हो जाएगा टू फिफ्टी सिक्स, यानी कि दिस इज टू फिफ्टी सिक्स। हमें निकालना है एटलीस्ट वन, तो एटलीस्ट वन में अगर कंडीशन होगी, इस वाली कंडीशन में हमेशा एटलीस्ट वन निकलता है, एक चीज ये भी समझ लेना। तो वन माइनस नन स्ट्राइक, तो नन स्ट्राइक वाली कौन सी है, यही वाली probability है, यानी one minus one minus upon two fifty six. इसका एलसीएम लेंगे तो टू फाइव फाइव अपॉन में टू फिफ्टी सिक्स। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा गाइस। ओके, क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। Akshay and Nikita play a game where each is asked to select a number from one to eight, ठीक है। If two numbers same Both of them win prize, अगर दोनों सेम होंगे तो both of them win prize. Okay, the probability that they will not win a prize in a single trial is, तो हमें बताना है कि वो probability बताओ जिसमें वो विन नहीं करेंगे। तो हम क्या करेंगे, वन माइनस विन, तो ये आपका कौन सा आ जाएगा, not win. One minus win यानी कि नॉट विन। लेकिन विन निकालने के लिए क्या करेंगे, हम वो पेयर बनाएंगे। देखो सेम नंबर जब आएगा तो वन वन आ जाए, टू टू आ जाए, एट एट आ जाए, सॉरी थ्री थ्री, ऐसी डेड डेड एस एट एट आ जाए। तो कितने फेवरेबल वे हो गए, favourable way one two three four five, five हो गए फेवरेबल, सॉरी टोटल कितने, एट फेवरेबल वे हो गए। और टोटल वे कितने हैं, this is one two three four five six seven eight nine ten, और पूरा देखेंगे अगर हम तो कितने हो गए, this value this value this, यानी एट इंटू एट यानी सिक्सटी फोर हो गए आपके टोटल वे। क्लियर हुआ गाइस? अच्छा, तो एट से इसको कट कर लेंगे हम लोग, कितने टाइम कट हो जाएगा, एट टाइम कट हो जाएगा। क्लियर हुआ, ये एट से एट टाइम कट हो गया। ओके, फिर इसके बाद हम लोग क्या देख लेंगे कि यहाँ पे जो फेवरेबल वे है और जो टोटल वे है उन दोनों का इधर पे जो पेयरिंग बनेगी वो कितनी बनेगी। तो देखो फेवरेबल आपके एट हो गए थे और ये आपके सिक्सटी फोर, यानी एट से मैंने इसको कट कर दिया, तो one minus one by eight कर दूंगा मैं, तो ये कितना हो जाएगा, this is seven by eight हो जाएगा। So this is your answer. Clear हो गया? बिकॉज सिक्सटी फोर कैसे हो ये आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। देखो एक पेयर ये लाएगा, एक पेयर ये लाएगा, और वो इनटू में होते हैं, यानी एट पेयर ये, एट पेयर ये, इनटू में होते हैं ना, इसलिए वो सिक्सटी फोर हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन देखते हैं। There are three events X Y and Z, one of which must and only can happen, यानी कि कोई एक इधर से हैपन होगा, यानी एक तो होना है लेकिन मतलब तीनों में से कोई एक होगा और कोई ही एक ही होगा उधर पे, कहने का मतलब ये है, ठीक है। If the odd are seven ratio four against X, यानी कि ऑड यानी कि इवेंट्स की बात बोल रहा है वो, कि ऑड इवेंट्स जो है वो सेवन, वो सेवन बाई फोर यानी सेवन रेशियो फोर है अगेंस्ट द एक्स, यानी कि अगेंस्ट एक्स की बात कर देंगे हम लोग कुछ ऐसे, यानी probability जो पी एक्स की बनेगी वो कितनी बनेगी, दिस इज अगेंस्ट, अगेंस्ट यानी कि अगर मैं सेवन बाई इलेवन बोलता हूँ बिकॉज दिस इज रेशियो है, okay, so this is against है, ओके, सेवन बाई फोर, तो यहाँ पे जो probability पी एक्स की बनेगी जो नॉट इवेंट होता है, जो हैपन नहीं होता है, दिस इज सेवन बाई इलेवन, और जो इवेंट हैपन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, seven by sorry four by eleven, और इन दोनों को रेशियो निकालेंगे तो ये आ जाएगा। इसी तरह से आगे क्या दिया है, फाइव बाई थ्री अगेंस्ट वाई, यानी पी वाई डैश कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका फाइव बाई एट, और पी वाई कितना हो जाएगा, पी वाई हो जाएगा आपका five, sorry three by eight. Okay, पूछा क्या है, द ऑड अगेंस्ट जेड, हमें जेड का इवेंट निकालना है जो ऑड यानी कि ये वाला वाई जेड, तो हम कैसे निकालेंगे देखना, या तो ये होगा या ये होगा या जेड होगा। क्या बोला था कि कोई एक ही इवेंट होगा, या तो ये होगा या तो ये होगा, या में क्या होता है प्लस होता है, या तो जेड होगा।
और ये कोई भी एक इवेंट होगा, यानी बराबर में एक हो गया, ठीक है। इसकी probability क्या है, this is four by seven, four by eleven and this is three by eight. So this is four by eleven and this is three by eight, और ये दोनों वैल्यू इधर पे आ जाएंगी तो पी जेड की वैल्यू क्या निकलेगी, this is one minus four by eleven और minus three by eight. Okay, so यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे हम लोग कितना, एटी एट, तो यहाँ आ जाएगा आपका 88 और ये हो जाएगा आपका 32 और ये हो जाएगा आपका 33। इसमें से इसको लेस कर देंगे तो 55 बचेगा और 55 में से 32 लेस कर देंगे तो इधर पे क्या बचने वाला है उसको देखते हैं, this is 3 and this is 2, यानी कि 88। ये हो गया आपका पी जेड। लेकिन हमें ऑड्स बताना है, यानी रेशियो फॉर्म में इधर पे आंसर देना है हमको, तो हमें पी जेड डैश भी निकालना पड़ेगा। तो पी जेड डैश हमारा कैसे निकलेगा, ये निकलेगा one minus twenty three upon thirty eight. तो इधर पे कितना आ जाएगा, 88 यहाँ पे पहुंचेगा, तो दिस इज आपका बचेगा कितना, okay 5 and 6 and this is आपका 88। अब मुझे अगर रेशियो निकालना है इस फॉर्म में अगर छोड़ना है तो ये आपका ऑड वाला यानी अगेंस्ट वाला पहले आ जाएगा, यानी 65 अपॉन 88, और ये आ जाएगा हैपन वाला आपका 23 अपॉन 88। तो 88 से 88 कैंसिल हो जाएगा, 65 रेशियो 23। ओके गाइस, तो 9 क्वेश्चन आपके सामने हो चुके हैं and this is the last question. इस क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे जल्दी से और बहुत अच्छे से इसको सॉल्व करेंगे। ओके देखिए, 6 male and 5 female stand in a queue for buy a cinema ticket, the probability that they stand in a alternate position. तो मेल है 6 एंड फीमेल है 5। Okay, so this is male female, एक मेल हो गया, दो मेल, तीन मेल, चार, पांच और छह। फीमेल देख लो, 1 2 3 4 5 फीमेल एंड 6 मेल हो गए। अब ये अल्टरनेट वे में है, अब हो सकता है फीमेल से स्टार्ट होता तो, तो मेल के फैक्टोरियल कितने बनने हैं, फेवरेबल वे 6 फैक्टोरियल और फीमेल के इंटू 5 फैक्टोरियल, और टोटल कितने हैं, 6 and 5 11 factorial. Okay, so this is the favourable way and this is the total way. Okay guys, तो देखो इसको ब्रेक करते हैं, 6 फैक्टोरियल को ऐसे रहने देंगे, 5 फैक्टोरियल की वैल्यू आपको याद होना चाहिए 120 होती है और 6 फैक्टोरियल की 720 मैं चाहता तो लिख देता, तो यहाँ पे मैंने 120 लिख दी। इसको क्यों ब्रेक नहीं किया देखते जाओ, 11 into 10 into nine into eight into seven into six factorial, इसलिए मैंने ब्रेक नहीं किया था, इसको मैं इससे कट कर दूंगा। ओके, सो ये 0 से ये 0 और 12 से ये आपका पूरा 72 6 टाइम कट हो जाएगा। ओके, कुछ बचा है क्या, नहीं, तो ऊपर कितना बचा है 1 और नीचे कितना बचा है, दिस इज आपका 42 एंड दिस इज 11, तो 42 इंटू 11 कितना हो जाएगा, this is 2, this is 6 and this is 4, तो 462 ये हो गया आपका आंसर। क्लियर हुआ गाइस? तो देखो ये हो गया आपके पूरे 10 क्वेश्चन। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि लाइक ये जो होली क्लासेस है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आपके लिए। पार्ट 3 भी आ जाएगा, पार्ट 4 भी आ जाएगा, रोहित सर भी चलाएंगे, अमित सर भी चलाएंगे, सभी लोग चलाएंगे यार, आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है। ये फेस्टिवल सीजन का एक समझ लो कि सरप्राइज है जो कि आपको बिना हिंट दिए मिल रहा है। ओके गाइस, तो इसको जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतना ज़्यादा मज़ा आएगा, जितना ज़्यादा लाइक करोगे उतना ज़्यादा मज़ा आएगा। सेफ होली खेलिए, होली को बहुत अच्छे से खेलिए लेकिन सेफ खेलिए। ओके, कोरोना वायरस से थोड़ा सा बच के रहें, अगर आपके क्षेत्र में, अगर आपके इलाके के आसपास है तो उससे थोड़ा सजग रहें, दूसरों को समझाएं, खुद भी समझाएं। Okay, thanks for watching the video, tata and take care.